2024 चुनाव को लेकर सियासी गहमा गहमी बढ़ गई है। कल अयोध्या में पीएम मोदी थे, वहां से जो संदेश निकले हैं वो कहीं ना कहीं 2024 चुनाव की एक तरह से आगाज उसको माना जा सकता है। लेकिन इसी बीच में अजय कुमार लल्लू का जो बयान आया है वो अपने आप में एक आ, सियासत को और गर्म करने की बात है इस ठंड में, क्योंकि उन्होंने मायावती से लोकतंत्र को बचाने का आह्वान कर दिया है। मायावती की तरफ से यानी बसपा की तरफ से जो बातें कही गई थी उसमें यह कहा गया था कि अगर विपक्ष माफी मांग ले तो फिर हो सकता है कि मायावती प्रधानमंत्री पद के लिए विपक्ष की तरफ से एक चेहरा हो सकती हैं। अब ये आप देखिए इमरान, मैं इस ये क्यों डिस्कस कर रहा हूं, अयोध्या में मोदी का होना, 22 जनवरी को राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होना, उसको भी एक सियासी चश्मे से भी देखा जा रहा है। कहा जा रहा है कि इसीलिए प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को कराई जा रही है। इधर कांग्रेस चाहती है कि बसपा साथ में आ जाए। क्या कुछ देख रहे हैं आप, बहुत कुछ एक साथ पकाया जा रहा है।
देखिए, अयोध्या में राम जन्मभूमि जो हुआ, राम राम जी का प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है तो 22 तारीख को, उसको लेकर जो गठबंधन है वो कहीं ना कहीं मान लीजिए कि डरा हुआ दिख रहा है, क्योंकि एक तरफ मोदी जी की चारों तरफ वाह वाह छवि बन रही है और कल अभी वहाँ पे गए थे अयोध्या में हुए थे, वहाँ पे देखिए भव्य रोड शो हुआ, 500 कुंटल के मतलब फूल मालों के साथ उनका स्वागत हुआ है।
जो छवि है उनकी, बिल्कुल। अयोध्या में वो गए थे और पूरा जो भव्य रोड शो हुआ उस
तो ये सब देख के कहीं ना कहीं गठबंधन एक तरफ अपने तरफ मान लीजिए कह दें हम ये कि वो डरा हुआ है। इसीलिए देखिए मायावती को प्रधानमंत्री का चेहरा, बिजनौर के सांसद थे मालूक नागर, प्रधानमंत्री का चेहरा बनाने की बात कहते हैं। इसी को लेकर गठबंधन में कहीं ना कहीं हमको लगता है भूचाल सा जैसे आ गया है, क्योंकि जो दलित वोट बैंक है उसको अपने तरफ जोड़ने के लिए गठबंधन को
मतलब आपको लग रहा है कि कांग्रेस ये मान रही है कि अगर दल, मायावती को लाएं और दलित वोट बैंक हमारे साथ आ जाए और कहीं ना कहीं जो मुस्लिम हैं उनको वो मान रहे हैं हमारे साथ आ जाएंगे, अखिलेश यादव यादव वोट बैंक को अगर साथ में लेते आए तो ये कुल ये जो जितने वोटर्स हैं उनको ये मान रहे हैं कि ये जो सॉफ्ट हिंदुत्व जो एक तरफा उनको लग रहा है कि राम मंदिर के बाद वो जो भूचाल आएगा जो बीजेपी की तरफ जाएगा उसका कहीं काट ये लोग मायावती में देख रहे हैं,
जी देखिए बिल्कुल ही उनका कॉट मायावती में देख रहे हैं, क्योंकि बसपा का कहीं आप देख लीजिए जो चौदह से अगर हम देख ले चुनाव लड़ते, मायावती अपना सीट नहीं जीत पाती हैं, लेकिन उनका जो वोट बैंक बीस परसेंट कैडर, वो जो को, कोर वोटर है वो उनका वोट बैंक उनका मजबूती बीस परसेंट वो बीस रह जाता है, या तो बढ़ता है लेकिन घटता नहीं है।
जो उनका कैडर है एक तरह से कहें, हम्म वो हमेशा उनके साथ है। तो पूरा विपक्ष अब उसी उस उसी तरफ देख रहा है,
देख रहा है कि उनके जो कोर वोटर हैं, जैसे अखिलेश यादव पीडीए यात्रा निकाल रहे हैं और कांग्रेस न्याय यात्रा निकाले, भी भारत जोड़ो यात्रा निकाली थी, उसके बाद यूपी में यूपी जोड़ो यात्रा निकाली है, अब न्याय यात्रा निकाल रही है। लेकिन ये सब निकालने के बाद भी उनको लग रहा है कि जो बसपा के कोर वोटर उनको हम अपने तरफ नहीं जोड़ पाएंगे।
मायावती के आने से इमरान आप क्या देख रहे हैं कि लड़ाई कितनी मतलब दिलचस्प होने वाली, क्योंकि अभी तो एक तरफा चल रहा है, लेकिन अगर मायावती विपक्ष की तरफ आ गई तो फिर लड़ाई आप कहां देख रहे हैं?
देखिए अगर मायावती आ जाएंगी तो लड़ाई जो है हमको लगता है कि एक जो एक अभी दिखाई दे रहा है बीजेपी की एक तरफा दिखाई दे रहा है, फिर एक तरफा नहीं दिखाई देगा, फिर कांटे की टक्कर दिखाई देगी। देखिए बसपा का जो आगाज है कि इक्यावन परसेंट और परसेंट इक्यावन परसेंट के पार करना है और 300 सीट पार करनी है, तो ये एक तरफा अभी दिखाई दे रहा है। क्योंकि अभी देखिए गठबंधन के अंदर जो फूट दिखाई दे रही है, समाजवादी पार्टी की बात कर लिया जाए तो अखिलेश यादव ने कांग्रेस को 10 सीटें देने की बात कर दी। अभी सीट बंटवारे में नहीं हुआ, लेकिन उससे पहले 10 सीट देने की बात कह दी है, उन्होंने 60 सीट लड़ने की बात कही है, उसी में 5 सीट आरएलडी को देने के लिए, एक सीट चंद्रशेखर को देने की बात की है। तो कहीं ना कहीं ये लोग अपनी अभी फिलहाल में अपने नहीं, आपस में सहमति नहीं बन पा रही है कि गठबंधन
सहमति नहीं बन रही है, लेकिन मायावती को लेकर सॉफ्ट कॉर्नर, क्योंकि अभी तक आप देखिए ये जो विधानसभा चुनाव हुए हैं उसमें बीएसपी का कहीं कोई जिक्र नहीं था विपक्ष में, लेकिन जैसे ही हार हुई तो अब केवल मायावती इनको याद आ रही है, क्योंकि मायावती के साथ क्या है प्लस पॉइंट कि दलित वोटर्स तो हैं ही, ब्राह्मण भी उनको पसंद करता है। आपको लगता है कि अगर ब्राह्मण थोड़ा विकल्प देखेगा, लेकिन अगर हिंदुत्व वाला जो बात है, आप कह रहे हैं कि राम मंदिर से ये जो सैलाब उठेगा वो बीजेपी की तरफ जाएगा, लेकिन मायावती के आने से कहीं ना कहीं विपक्ष को ऐसा लग रहा है कि कुछ ब्राह्मण जो थोड़ा बहुत भी उनसे रुष्ट होंगे वो इधर आ जाएंगे और वो फायदा मिलेगा। आपको लग रहा है कि वो ब्राह्मण और दलित वाला जो गठजोड़ मायावती ने खेला था वो दोबारा कुछ?
जी बिल्कुल हो सकता है। उसके जो 20% जो कोर वोटर है, अगर मायावती जिस तरफ जाएंगे उस तरफ 20% वोट जाएंगे। वो चुनाव कहीं भी कुछ करती हैं, चुनाव लड़ती हैं नहीं लड़ती हैं, कोई अपना कैंडिडेट उतारती हैं नहीं उतारती हैं, विधानसभा में देख लीजिए या और भी जगहों पे देख लीजिए, उसके बाद भी उनके 20% वोट आज भी बरकरार है।
कांग्रेस के लिए कहीं ना कहीं संजीवनी यही होगी कि मायावती जुड़ जाएं गठबंधन में, क्योंकि कांग्रेस अभी फिलहाल बहुत कमजोर दिख रही है, कोई जनाधार यूपी में भी कुछ खास दिख नहीं रहा है, बार बार फेरबदल हो रहा है, लेकिन कुछ रिजल्ट में नहीं दिख रहा है। तो कहीं ना कहीं उनके लिए भी आपको लग रहा है कि अगर मायावती आती हैं तो उनको भी एक बूस्टअप मिलेगा।
जी बिल्कुल बूस्टअप मिल जाएगा। वही देखिए माया बिजनौर के जो सांसद मलूक नागर ने एक बयान दिया है कि मायावती को प्रधानमंत्री का चेहरा बना दिया जाए। तो प्रधानमंत्री का चेहरा बनाने का जो बयान आया है, तो बयान कहीं ना कहीं उनके तरफ बस तो सहमत नहीं, दलित चेहरा तो वहाँ पे मल्लिकार्जुन खड़गे भी हैं, लेकिन यूपी में उनकी अलग पकड़ होती है, एक अलग पकड़, अलग छवि है, पहचान।
और एक दलित चेहरा भी है तो उस पर सब सहमत भी होंगे, खड़गे भी हैं, खड़गे उस तरह के पहचान वाले नहीं जिस, जिस जो जनाधार जिसकी बात आप कर रहे हैं कि जो मायावती के जरिए ये पाना चाहते हैं यूपी जी,
जी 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 जो जो मायावती के जरिए पाना चाहते हैं, इन, इनका बयान, ये मलूक नागर का जो बयान सुन के कहीं ना कहीं विपक्षी दलों के अंदर एक अलग सा वो भय दिखाई देगा, या ये ये सोचेंगे कि इनको जोड़ लिया जाए।
आपको लग रहा है कि वो सोचेंगे मायावती को लेकर?
वो भी अजय राय ने कहा।
मायावती कितना तैयार होंगी, आप क्या कहना चाहेंगे
अब देखिए जो बयान आया है तो ये सांसद का तो अपना बयान नहीं हो सकता है, कहीं ना कहीं मायावती की तरफ से कुछ ना कुछ हिंट मिला होगा तब ये बयान आया। मायावती गठबंधन में शामिल होना चाहते हैं। देखिए अजय राय ने बयान दे दिया कि मैं हाथ जोड़ के उनसे कहना चाहूँगा, संविधान बचाने के लिए उनको गठबंधन में शामिल होना चाहिए, लोकतंत्र बचाने के लिए गठबंधन में शामिल होना चाहिए।
लोकतंत्र बचाने के लिए?
तो कहीं ना कहीं इनको भी लग रहा है कि मायावती को ला के हम अपनी जो राजनीति है, जो हमारी तरफ राजनीति पीछे होती जा रही है, वो राजनीति हम आगे बढ़ा सकते हैं।
फिलहाल पूरी तरह से चौसर बिछ चुका है, पासे दोनों तरफ से खेले जा रहे हैं। बीजेपी पूरी तरह से राममय अयोध्या और पूरे जो जीत हुई है विधानसभा चुनाव में उससे गदगद उत्साहित है, लेकिन वो जानती है कि कैसे चुनाव को जीता जाता है।
जी जी।
वहीं कांग्रेस भी अपनी रण, नई रणनीति में जुट गई है और वो नई रणनीति ये है कि बसपा को लाओ और जो उसके कोर वोटर्स के साथ जो ब्राह्मण बसपा के साथ थोड़ा बहुत जुड़ता है, जो हो सकता है कि बीजेपी से रुष्ट हो, तो वो अगर इधर आ जाते हैं तो कहीं ना कहीं एक बेहतर समीकरण उनके लिए भी बनता दिखेगा, विपक्ष थोड़ी चुनौती दे सकेगा। आपको क्या लगता है क्या होगा चुनाव में, क्या विपक्ष थोड़ा बहुत भी चुनौती दे पाएगा या एक तरफा बीजेपी जीतेगी? कमेंट में जरूर बताइए और देश दुनिया की बाकी खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए live UP news 24। नमस्कार।